आज का हमारा यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि जैसा हम सभी को पता है कि इलेक्ट्रिकल के अंदर जो सबसे ज़्यादा उपयोग में होने वाला इक्विपमेंट होता है वो नंबर वन पे आता है हमारा टेस्टर, और उसके बाद में जो दूसरे नंबर पे आता है वो आ जाता है हमारा multimeter या फिर हमारा clamp meter. तो दोस्तों जो हमारे multimeter और clamp meter होता है, इसका इलेक्ट्रिकल का वर्क करते समय इतना ज़्यादा उपयोग होने के कारण इनसे जुड़े सवाल हमसे इंटरव्यू में पूछे जाने के काफ़ी ज़्यादा चांस होते हैं। तो इसी से रिलेटेड ही आज आपके सामने एक सवाल है जो कि है कि आखिरकार जो clamp meter है और जो multimeter है इन दोनों में अंतर क्या होता है। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ आप ध्यान रखिए, यहाँ पे मैंने ऐसे बोला है कि यहाँ पे आपको मुख्य पांच अंतर बताने इन दोनों के बीच में। क्या होता है जनरली अगर किसी से भी clamp meter और multimeter के बारे में अंतर पूछा जाएगा तो सिंपल सा एक अंतर बताएगा कि जो clamp meter होता है इस clamp meter की मदद से हम करंट को मेजर कर सकते हैं, और जो हमारा multimeter होता है इसकी मदद से हम कई सारी चीज़ों को मेजर कर सकते हैं। तो ये सिंपल सा एक डिफरेंस बता देते हैं, और उसके अलावा अगर हमसे पूछा जाए तो हमें उस बात का आइडिया नहीं होता। तो दोस्तों इसीलिए आप कभी ऐसी सिचुएशन में ना फंसो, उसी के लिए आज का ये हमारा छोटा सा वीडियो है। यहाँ पे दोस्तों मैं एक एक करके इन दोनों के बीच में मुख्य चार से पांच आपको डिफरेंस बताऊंगा। सबसे पहले अगर हम डिफरेंस की बात करें तो आप पहला अंतर कुछ इस तरीके से बोल सकते हैं कि हमारा जो clamp meter होता है इस clamp meter की मदद से हम डायरेक्टली करंट को मेजर कर सकते हैं। डायरेक्टली करंट को मेजर करने का मतलब क्या है, हमारा कोई वायर है, इस वायर में हमारा करंट फ्लो हो रहा है और मेरे को इस वायर में कितना करंट फ्लो हो रहा है उसको मेजर करना है। तो मैं क्या करूंगा, डायरेक्ट clamp meter लाऊंगा और इसकी जो सीटी होती है इस सीटी को हमारे इस वायर के ऊपर लगा दूंगा, और ऐसा करते ही मेरे को यहाँ पे ampere शो होने लग जाएगा। लेकिन दोस्तों हमारा जो multimeter होता है इस multimeter में भी हम करंट को मेजर कर सकते हैं। आपने आपके multimeter में कई बार देखा होगा कि multimeter में भी हमारे ampere की रेंज होती है, तो उसकी मदद से हम करंट को मेजर कर सकते हैं। लेकिन multimeter के अंदर क्या होता है, हमें करंट को मेजर करने के लिए हमें multimeter की इस प्रोब को सीरीज में जोड़ना पड़ता है। आखिरकार multimeter से कैसे current measure किया जाता है इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो एंड स्क्रीन में जाके देख सकते हैं। यहाँ पे इस पहले डिफरेंस के अंदर एक और चीज़ यह भी आ जाती है कि जब भी हम multimeter से करंट को मेजर करते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया सीरीज में हमको जोड़ना पड़ता है। सीरीज का मतलब कैसे, जैसे कि मान लीजिए हमारा एक बल्ब चल रहा है और इसको बल्ब को हमने इधर से phase दे रखा है और neutral दे रखा है, तो मेरे को सीरीज में जोड़ने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से हमारे इस वायर को कट करूंगा और जब मेरे पास में ये दो वायर हो जाएंगे, एक इधर का और एक इधर का, तो यहाँ पे मैं हमारे multimeter को जोड़ूंगा, मतलब सीरीज में जोड़ूंगा। तो multimeter केस में हमें पता चल रहा है कि current measure करना मुश्किल रहता है, हमें सीरीज में कनेक्शन जोड़ना पड़ता है, जबकि clamp meter केस में हम डायरेक्टली करंट को मेजर कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला डिफरेंस आपके सामने क्लियर हो गया। अब इसके बाद में दोस्तों दूसरा डिफरेंस आप क्या बता सकते हो, तो दोस्तों दूसरा मुख्य डिफरेंस आप ये बता सकते हो कि हमारा जो clamp meter होता है ना, इस clamp meter के अंदर आपको पता है कि हम इसमें मिली वोल्टेज भी मेजर कर सकते हैं, मिली ampere भी मेजर कर सकते हैं। मिली वोल्ट मिली ampere क्या है, मतलब कि हमारे काफी कम अमाउंट में करंट फ्लो हो रहा है तो उस करंट को भी हम clamp meter से मेजर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वह जो करंट की वैल्यू होती है वो हमारी एक्यूरेट नहीं होगी।
मतलब कि हमारा जो एक clamp meter होता है ये आपको मिली वोल्टेज और मिली ampere बता तो देगा, लेकिन इसकी वैल्यू जो होगी वो एक्यूरेट नहीं होगी, वो आपको कम ज़्यादा बताएगा। और इसी वजह से आप देखेंगे कि हमारे जो भी इलेक्ट्रॉनिक में आदमी वर्क कर रहे होते हैं वह करंट को मेजर करने के लिए हमेशा multimeter का ही उपयोग कर रहे होते हैं, ना कि वो उस समय clamp meter का उपयोग करते हैं। तो दूसरा मुख्य डिफरेंस भी आपको क्लियर हो गया कि लो करंट मेजरमेंट के समय हमारा जो multimeter होता है वो ज़्यादा एक्यूरेट होता है, लेकिन clamp meter इतना एक्यूरेट नहीं होता है। इसके बाद में दोस्तों हम थर्ड डिफरेंस के ऊपर बात कर लेते हैं, जो कि आप बता सकते हो कि हमारा जो clamp meter होता है, इस clamp meter की जो करंट कैपेसिटी जो रेंज होती है वो काफ़ी ज़्यादा वह काफ़ी ज़्यादा होती है multimeter के मुकाबले। अगर आप multimeter से करंट को मेजर करना चाहते हो, ampere को मेजर करना चाहते हो, तो आप देखोगे हमारे अधिकतर multimeter में दस ampere की ही मैक्सिमम लिमिट लिखी रहती है। लेकिन अगर आप clamp meter को देखोगे तो यहाँ पर हम छह सौ ampere तक के करंट को मेजर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक फोर्थ डिफरेंस हम इस तरीके से बता सकते हैं, जो कि हमने स्टार्टिंग में बात करी थी कि clamp meter जो होता है वो clamp meter का जो मुख्य काम होता है वो हमारे करंट को मेजर करने को, ampere को मेजर करने का होता है। लेकिन अगर हम multimeter की बात करें तो multimeter से हम कई सारी चीज़ों को टेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि हम टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं। इसके अलावा आप सभी जानते हैं हमारा जो ट्रांजिस्टर होता है उस ट्रांजिस्टर के गेन हम मेजर कर सकते हैं, हमारा फ्लक्स मेजर कर सकते हैं, इंडक्शन मेजर कर सकते हैं, हमारे कैपेसिटर की वैल्यू कैपेसिटेंस को मेजर कर सकते हैं, हमारी फ्रिक्वेंसी मेजर कर सकते हैं। मतलब कि हमारे पास में वैरायटी ऑप्शन होते हैं multimeter के अंदर, हम कई सारी चीज़ों को चेक कर सकते हैं। लेकिन clamp meter का जो मुख्य यूज होता है वो हमारे करंट को मेजर करने के लिए होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको स्टार्टिंग में एक बात बोली थी, उसको याद रखना है कि clamp meter से हम करंट को मेजर तो करते हैं, लेकिन वो जब हमारा ज़्यादा मात्रा में करंट होता है, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया था कि अगर हमारी वैल्यू मिली ampere में है तो उस समय हम clamp meter को प्रेफर नहीं करते, चाहे हम ampere भी मेजर करेंगे तो भी हम उस समय multimeter से ही कर रहे होते हैं, क्योंकि clamp meter कम वैल्यू के ampere में हमें एक्यूरेट नहीं होता। तो हमारा फोर्थ डिफरेंस क्या हो गया, तो फोर्थ डिफरेंस ये हो गया कि clamp meter का जो मुख्य काम होता है वो हमारे ampere को मेजर करने के लिए होता है, जबकि multimeter को हम वेराइटी जगह यूज कर सकते हैं, जैसे temperature, transistor, flux, capacitor, frequency. तो हमारा एक और मुख्य डिफरेंस यह रह जाता है। इसके बाद में दोस्तों हम फिफ्थ नंबर पे एक और मुख्य डिफरेंस की बात कर लेते हैं इन दोनों के बीच में। वैसे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो clamp meter और जो multimeter होता है इसके बीच में कई सारे और डिफरेंस होता है। हम चाहें तो इसमें दस से पंद्रह डिफरेंस भी निकाल सकते हैं, लेकिन जो मेन मेन डिफरेंस है वही मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आप उसे इंटरव्यू में बता सकते हो। तो फिफ्थ नंबर का जो डिफरेंस हो जाता है दोस्तों वो हमारा सेफ्टी को लेकर हो जाता है। आप बोल सकते हो कि जो clamp meter होता है वो थोड़ा सेफ रहता है, clamp meter को ईजिली यूज किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है, तो सिंपल सी बात है, जैसा हमें पता है जो clamp meter होता है इस clamp meter में हमें क्या करना पड़ता है, करंट को मेजर करने के लिए हम इस सीटी को हमारे वायर के ऊपर ले जाके लगा देते हैं और हम करंट मेजर कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों multimeter के केस में हमें क्या करना पड़ेगा, multimeter के केस में अगर हमें करंट भी मेजर करना है तो हमें multimeter की दोनों प्रोब्स को ले जाके हमारे कंडक्टर पे लगाना पड़ेगा, मतलब कि हमारा जो वायर है, हमारी बस बार है, उस पर लगाना पड़ेगा।
लेकिन clamp meter के केस में हमने क्या किया, हमारा जो वायर है उस वायर इंसुलेटेड है, इंसुलेटेड है फिर भी हम उस पर ले जाके क्लैंप को लगा देंगे तो हमें करंट लगने की इतनी टेंशन नहीं रहेगी, हमें ज़्यादा सेफ्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जबकि multimeter के केस में हम डायरेक्टली कंडक्टर से टच करेंगे हमारी प्रोब्स को, तो इस केस में हमें clamp meter से ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। तो सेफ्टी के नज़रिए से देखते हैं तो कई केसेस में हमारा जो clamp meter है वो थोड़ा ज़्यादा सेफ माना जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपके clamp meter और multimeter से जुड़े कई सारे पॉइंट को क्लियर करा होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा, आपको ये मेरी मेहनत कैसी लगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।